हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. मैंने अभी तमिल मूवी का ट्रेलर देखा जो कि पैन इंडिया मूवी बोल के रिलीज़ किया जा रहा है और इसके जो प्रोड्यूसर हैं वो है बोनी कपूर। तो उनको पता होना चाहिए कि इंडियन मार्केट के अंदर हिंदी बेल्ट कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहरहाल ये तमिल मूवी है Valimai और इसके अंदर सुपरस्टार और डैशिंग दिखने वाले अजित भी हैं और उनका जो ट्रांसफॉर्मेशन रहा है इस मूवी के लिए वो भी काफ़ी चर्चाओं में रहा है। बहरहाल यहाँ पर जिस तरीके उनके फर्स्ट ग्लिम्स आए थे जिनके जिसके अंदर उनके जो हेयर स्टाइल था वो पूरे ब्लैक बाल कर रखे हैं, ऐसा नहीं है। जब पूरा ट्रेलर आ गया तो ऐसा लग रहा है कि वो, वो जो अपने जॉर्ज क्लूनी टाइप के लुक में थोड़े से सॉल्ट एंड पेपर वाला तो नहीं, एग्जैक्टली पूरा वाइट ही है उनका हेयर स्टाइल। यहाँ पर उस तरीके के हेयर स्टाइल में वापस आ गए हैं वो। देखो ये ट्रेलर जो है वो हिंदी के अंदर नहीं आया है, ये मेरी डिसअपॉइंटमेंट है क्योंकि हिंदी के अंदर भी ट्रेलर उसी टाइम भी निकालना चाहिए जब आप बाकी लैंग्वेजेस के अंदर निकाल रहे हैं, क्योंकि हिंदी बेल्ट के अंदर एक्साइटमेंट उसी टाइम पे आ जाएगी। बहरहाल मैं आपको फिलहाल अपना रिएक्शन दे देता हूँ कि मुझे क्या समझ में आया ट्रेलर में। पहले तो कुछ समझ नहीं आया डायलॉग क्योंकि इसके अंदर सबटाइटल्स भी नहीं थे, which is very bad. Okay, थोड़ा सा गुस्सा मुझे इसी बात का। बट अगर मैं एक्शन की बात करूँ क्योंकि एक्शन से ही शुरू होता है, तो जिस तरीके से इन्होंने एक्शन को एग्जीक्यूट किया गया है वो एक नेक्स्ट लेवल है। जेन्युइनली अच्छे तरीके से एग्जीक्यूट हुआ हुआ है। एक्शन के अंदर दमदार रियलिटी भी है। एक ट्रक का सीन आता है और उसके नीचे बम्प उठता है, तो जो बम्प आना चाहिए इस तरीके से आपके ट्रक के ऊपर, उसके ऊपर कोई इंसान है तो वो भी ऐसे बम्प लेगा, वो काफ़ी अच्छे तरीके से शॉट हुए हुए हैं। फिर थोड़ा सा जो रियलिटी से थोड़ा दूर जो हम हीरोइज्म वाली बात करते हैं वो इसके अंदर भी है कि अगर हीरो है तो वो सब कुछ ही कर लेता है, बट उसको चैलेंज करने वाला भी कोई है। तो Kartikeya जो आपको आर एक्स हंड्रेड के अंदर भी दिखे थे, काफ़ी अच्छे एक्टर हैं वो भी, वो इसके अंदर आ जाते हैं Valimai को चैलेंज करने के लिए। अजित का नाम भी नहीं पता मुझे इसके अंदर क्या है, क्योंकि मुझे कुछ समझ नहीं आया डायलॉग्स क्या है, बट उसको चैलेंज करने के लिए आता है। वो एक बाइकर ग्रुप का मेंबर है और बाइकर ग्रुप्स जो है अगेंस्ट है, ये शायद पुलिस में है या फिर कोई एक स्पेशल इन्वेस्टिगेशन ग्रुप के अंदर है अजित, और उसके अगेंस्ट हो जाता है और इसकी लाइफ में कैसे उथल पुथल हो जाती है because of this biker group. तो पर्सनल रीज़न भी बन जाता है और ये बाइकर ग्रुप ने जो चोरियाँ वोरियाँ कर रहे हैं, कुछ तो कर रहे हैं उल्टे पुल्टे काम, ये भी एक प्रॉब्लम है। अब जितना मुझे समझ में आ रहा है ट्रेलर के सिर्फ विजुअल से, क्योंकि मुझे कुछ समझ नहीं आया डायलॉग क्योंकि सब टाइटल भी नहीं थे जैसे मैंने बताया, तो वो था। तो मेरा टेक अवे ये था कि इसके अंदर एक्शन थोड़ा अच्छा होगा, जो बैकग्राउंड म्यूजिक है वो रन ऑफ the मिल है, कोई नथिंग is new here. फिर मुझे ये समझ में आया कि अजित का जो लुक हमें प्रेजेंट किया गया था उसके अंदर बड़ी लीन लुक उनकी लगी थी, वैसा लुक नहीं है उनका, नॉर्मली लुक है, ही स्लाइटली हेल्दी उसके अंदर, और ऐसा भी नहीं है कि उनको बिल्कुल स्टड की तरह प्रेजेंट किया गया। तो आप जो अवतार देखेंगे उनके चेक शर्ट्स वगैरह में होंगे तो नॉर्मल इंस्पेक्टर टाइप वाला उनका रोल लगेगा, senior inspector type who is leading the team sorts. और उधर स्टाइलिश तरीके से Kartikeya को दिखाया गया है, वो अच्छा दिख रहा है। तो ये मेरा मोटा मोटा प्रतिक्रिया थी कि वन वर्सेस अनदर होगा, बैड वर्सेस गुड होगा, जो गुड होगा वो सुपरस्टार होगा, वो अचानक से फिर वो बाइकर भी बन जाएगा और फिर अल्टीमेटली बैड का अंत हो जाएगा। यही मोटा मोटा समझ में आया। प्रॉब्लम मुझे यहाँ पर सिर्फ ये हो जाती है कि जिस तरीके से एग्जीक्यूशन यहाँ पर अभी फ़िलहाल के लिए लग रही है, होपफुली हिंदी ट्रेलर में और ज़्यादा समझ के आएगा कि यार हीरो को आप इतना बड़ा दिखा देते हो कि वो उतना डिफीटेबल नहीं लगता है। जब डिफीटेबल नहीं लगता है ना तो फिर आपको लगता है कि यार ये क्या कर दिया। और अगर आपको जेन्युइनली सुपर हीरोज़ या फिर कोई भी ऐसा कैरेक्टर जिसके अंदर ज़्यादा एक्स्ट्रा पावर्स होती हैं वो समझना है तो स्टैनली के इंटरव्यू सुनिए। स्टैनली हमेशा बोलते थे कि जब कभी भी मैं किसी हीरो की पावर लिखता था तो साथ में मैं ये ज़रूर लिखता था कि उसकी वनरेबिलिटी क्या है। वनरेबिलिटी से जो झुकाव होता है, लगाव होता है एक ऑडियंस का ज़्यादा हो जाता है कैरेक्टर के लिए। वो यहाँ पर मेरे को साउथ इंडियन मूवीज़ में ना वैसा लगने लग गया कि अगर हीरो दिखाना है तो प्रेजेंटेशन तो बहुत बढ़िया हो जाती है, बहुत ज़बरदस्त हो जाता है, लेकिन वो अनडिफीटेबल टाइप सा आदमी हो जाता है। आप चाहे मास्टर को ले लीजिए, शुरुआत में जो इस एरिया आई थी, फिर उससे पहले बाहुबली भी आई थी, अनडिफीटेबल टाइप लोग हैं, इनको कोई डिफीट नहीं कर सकता है। और अभी रिसेंटली पुष्पा भी आई थी। ये थोड़ा अनडिफीटेबल वाले में ना थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, हल्का सा आपको थोड़ा सा वनरेबिलिटी दिखानी चाहिए जिससे आपको लगे कि वो थोड़ा सा नीचे गया है, फिर वो बाउंस बैक जब होता है ना तो आप ज़्यादा बड़ी सिटी पे जाते हो। ये मेरा मानना है। बहरहाल मूवीज़ की प्रेजेंटेशन साउथ की इतनी बढ़िया है कि आप उसके अंदर ना समा के अंदर घुल मिल जाते हो और आपको ऐसा लगता है कि सब जो हो रहा है, जैसे भी हो रहा है, ये रियल है, which is a big win. ठीक है, फिलहाल जो मैंने ट्रेलर देखा मुझे लगता है कि मेरा मूवी शूवी स्कोर होगा इसके लिए बी प्लस। मिलते हैं जल्दी।